नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज के video में हम आपको एंड्रॉयड फ़ोन के अंदर आपकी सुरक्षा से जुड़ी हुई कुछ ऐसी पांच इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएंगे जो आप सभी लोगों के लिए बहुत ही काम आने वाली हैं। दोस्तों वो आपके लिए भी काम आएंगी और आपके परिवार के लिए भी काम आएंगी। तो आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक देखिए, क्योंकि यहाँ जो मैं आपको पाँच चीज़ें बताने वाला हूँ वो आपके फ़ोन के अंदर जो आपका जो डाटा है, जो भी आप काम करते हैं, उसे आपको बचाएगी दूसरे लोगों के साथ लीक होने में। दोस्तों आजकल टाइम हो चुका है बहुत ही हाईटेक, बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी आ चुकी है। इसी तरह से मेलवेयर, सॉफ्टवेयर या बहुत तरह के जो जासूस या जो हैकर्स होते हैं वो भी नई नई टेक्नोलॉजी यूज़ करते हैं। तो हमें अपने फ़ोन के अंदर ऐसी पांच एक मामूली सी चीज़ें ज़रूर करनी चाहिए, कंटिन्यू करनी चाहिए, जो हम नहीं करते और उसका खामियाजा हमें भुगतना पड़ जाता है। तो दोस्तों चलिए वो क्या ऐसी चीज़ें हैं वो हम यहाँ पर बताएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, अपने फ़ोन को रेगुलरली अपडेट करना है। दोस्तों आप बोलेंगे कि अपडेट करने में ऐसी क्या बड़ी बात है। दोस्तों देखिए, जब नई नई टेक्नोलॉजी मार्केट में आती है तो उसी तरह से नए नए मैलवेयर, सॉफ्टवेयर या इस तरह के जो हैकर्स होते हैं वो नई टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं। अब हमारे फ़ोन के अंदर जो एप्लीकेशन है वो पुराना ही सॉफ्टवेयर अगर यूज़ करती रहेंगी तो वो उस नई टेक्नोलॉजी से नहीं बच पाएंगी जो कि हैकर्स यूज़ करना वाले हैं। तो इसलिए जब हम अपने फ़ोन को या अपनी ऐप्स को जब हम अपडेट करते हैं तो वो भी उनका मुकाबला करने के लिए रेडी हो जाती हैं। तो अपने फ़ोन को आप लगातार अपडेट कीजिए, हर हफ्ते अपडेट कीजिए या जब भी वो अपडेट मांगता है तो उसे अपडेट ज़रूर कीजिए, नहीं तो आप बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ सकते हैं। दूसरी बात आपको क्या ध्यान रखनी है, अपने फ़ोन के अंदर जो कुकीज़ स्टोर होती हैं उनको आपको कंटिन्यू डिलीट करना है, रेगुलरली उनको डिलीट करते रहना है। चाहे वो आप हर हफ्ते का नियम बना लीजिए, चाहे आप हर महीने का। अब आप में से बहुत लोगों को ये पता नहीं होगा कि कुकीज़ होता क्या है। तो दोस्तों जब भी हम कुछ साइट चला साइट देखते हैं या कुछ भी हम ऑनलाइन कुछ काम चेक करते हैं या सर्च करते हैं तो वहाँ से कुछ कुकीज़, यानी कि आप ऐसा समझ लीजिए कि कुछ जासूस होते हैं वो थर्ड पार्टी के, जो आपके फ़ोन के अंदर आकर स्टोर हो जाते हैं। अब जब भी आप अपने फ़ोन को चलाते हैं या कुछ भी आप ऑनलाइन कुछ काम करते हैं, कुछ सर्च करते हैं, तो वो जो जासूस होते हैं वो थर्ड पार्टीज़ को ये पूरी डिटेल्स आपकी जो भी आप अपने फ़ोन के अंदर कर रहे हैं वो बाहर भेजते हैं या दे देते हैं कि आप किस चीज़ के अंदर अपना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। तो ये इन जासूसों से बचने का यही तरीका है कि अपने फ़ोन के अंदर जो कुकीज़ हैं उनको आप लगातार डिलीट कीजिए। अब वो कुकीज़ किस तरह से आप डिलीट कर सकते हैं उसके लिए आपको करना क्या है, आपको देखिए गूगल ब्राउज़र पे नहीं जाना, जो हम गूगल में टैब जो खोलते हैं ना वहाँ पर आपको जाना है, ठीक है। जो सर्च बार जो आता है टैब, तो यहाँ पर इस तरह के आप टैब इसमें जाइए, इसको ओपन कीजिए और यहाँ पर आपको तीन लाइनें दिखेंगी। तो इन तीन लाइनों के ऊपर आपको क्लिक करना है। जब आप यहाँ तीन लाइनों के ऊपर क्लिक करेंगे तो नीचे आपको एक सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। यहाँ सेटिंग के ऑप्शन के ऊपर जाना है आपको और उसके बाद आपको नीचे आना है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के ऊपर, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ कुकीज़ आप कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के ऊपर आपको जाना है। अब देखिए यहाँ पर आपको ऊपर सबसे पहला ऑप्शन दिखेगा क्लियर ब्राउजिंग डाटा, लेकिन आप यहाँ पर ध्यान देंगे तो यहाँ नीचे आपको एक दिखा लिखा हुआ देगा Clear history, cookies and site data. तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये तीन यहाँ पे ऑप्शंस खुल जाएंगे। यहाँ पर आपको दिखाई देगा कुकीज़ एंड साइट डाटा, तो आपको यहाँ पर टिक करना है। उसके बाद क्लियर डाटा के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जो भी आपके फ़ोन के अंदर कुकीज़ इकट्ठी होगी, कुकीज़ जो भी जमा होगी वो यहाँ से डिलीट हो जाएगी। यानी कि अगर दूसरी भाषा में कहें तो जो भी आपके फ़ोन के अंदर जासूस कुकीज़ के रूप में जमा हुए होंगे या होंगे तो वो यहाँ से डिलीट हो जाएंगे। ठीक है, अब जो तीसरी चीज़ आपको करनी है वो इसी से जुड़ी हुई है, वो है कैश फाइल्स को डिलीट करना। अब कैश फाइल क्या होती है, जब भी हम कोई चीज़ डाउनलोड करते हैं या कुछ चलाते हैं या ऑनलाइन कुछ हम आ, सर्च कर रहे हैं या देख रहे हैं, तो उसी तरह से जो कैश फाइल, इस तरह इसे आप कचरे के रूप में समझ सकते हैं, ये आपके फ़ोन के अंदर स्टोर हो जाती हैं और ये भी इसी तरह का काम करती हैं जो कि कुकीज़ काम करती हैं। तो कैश फाइल्स को भी डिलीट करने के लिए यहीं आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, आप यहीं पे इसको क्लिक कीजिए और इसको क्लियर डाटा कर लीजिए। तो ये तीन चीज़ें हुई, पहला अपडेट करना है आपको फ़ोन को लगातार, दूसरा कुकीज़ को आपको डिलीट करना है, तीसरा आपको कैश फाइल्स को डिलीट करना है। अब बात करते हैं कि चौथा वो कौन सी चीज़ है। तो चौथी चीज़ ये है कि आप अपने फ़ोन के अंदर जो आपने एप्लीकेशंस को जो परमिशंस दी हुई हैं उन्हें आप रेगुलरली चेक कीजिए, क्योंकि यहाँ पर होता क्या है, हम बहुत सारी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और जिन एप्लीकेशंस को कुछ काम भी नहीं है हम उन्हें बेकार की परमिशंस दे देते हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे बताता हूँ। जैसे कि मान लीजिए कैमरे को हम आ, कोई भी परमिशन दे देते हैं, जैसे कि वो हमारे कीपैड को मॉनिटर कर सकता है, या हम मान लीजिए कोई हम पेटीएम यूज़ कर रहे हैं और उसको अपने फ़ोन बुक की परमिशन दे देते हैं, जबकि पेटीएम को फ़ोन बुक से कोई लेना देना नहीं है। तो इस तरह से आपको चेक करनी पड़ेगी परमिशन। और परमिशन चेक करने के लिए आपको करना क्या है, अपने फ़ोन के आप सेटिंग्स में जाइए, सेटिंग्स में जाकर आप मैनेज ऐप्स के अंदर आपका ऑप्शन हो सकता है या ऐप, ठीक है, ऐप भी हो सकता है या मैनेज ऐप। तो वहाँ पर आप जाइए, यहाँ पर परमिशन आपको एक ऑप्शन दिखेगा, परमिशंस के ऊपर आप क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि आपने कौन-कौन सी परमिशन किस किस एप्लीकेशंस को दी हुई है। अगर आपको लगता है कि आ, कुछ एप्लीकेशंस को आपने बिना मतलब की परमिशन दी हुई है तो उन्हें आप वहाँ से हटाइए। तो दोस्तों ये आपको ज़रूर करना चाहिए, हर महीने इसको आप कीजिए। और अब जो लास्ट जो चीज़ है वो ये कि अपने फ़ोन के अंदर कभी भी किसी भी प्रकार का पासवर्ड जो है वो सेव करके मत रखिए। दोस्तों जैसे कि आपने ध्यान दिया होगा, हम गूगल चलाते हैं तो गूगल में कई बार ऑप्शन आता है कि पासवर्ड यहाँ पर सेव करके रखना चाहते हैं, तो हम एग्री कर देते हैं, जबकि आपको वो नहीं करना चाहिए। चाहे आप पेटीएम यूज़ कर रहे हैं, चाहे आप कोई सा भी फ़ोनपे वगैरह यू पी आई यूज़ कर रहे हैं, चाहे नेट बैंकिंग यूज़ कर रहे हैं, चाहे कुछ भी आप यूज़ कर रहे हैं या किसी भी तरह की आप सोशल नेटवर्किंग साइट ही क्यों ना यूज़ कर रहे हो, तो आपको कभी भी अपना पासवर्ड अपने फ़ोन के अंदर सेव करके नहीं रखना चाहिए। उसको हमेशा आप लॉग आउट कीजिए और उसके बाद जब भी आपको चलाना हो तो उसको दोबारा लॉगिन कीजिए और टाइम रहते बार बार इसको अपने पासवर्ड को चेंज भी कीजिए। दोस्तों ये पांच बातें बहुत ही मामूली सी हैं लेकिन बहुत ही कारगर हैं। दोस्तों अगर आप आज के जो हाई टेक्नोलॉजी के अंदर जो जो क्राइम बढ़ रहा है, जो साइबर क्राइम बढ़ रहा है, उससे अपने डाटा और अपनी पर्सनल सेफ्टी को अगर आप रखना चाहते हैं, बनाए रखना चाहते हैं, तो आप इन पांच चीज़ों का ध्यान रखिए। सबसे पहला अपने फ़ोन को कंटिन्यू अपडेट कीजिए, अपने फ़ोन के अंदर से कुकीज़ को डिलीट कीजिए, अपने फ़ोन के अंदर से कैश फाइल को डिलीट कीजिए, अपने फ़ोन में जो आपने परमिशन दी हुई है एप्लीकेशंस को, उन एप्लीकेशंस में परमिशन को चेक कीजिए कि कौन-कौन सी परमिशंस जायज़ हैं या नहीं।
और लास्ट अपने फ़ोन के पासवर्ड में जो आपने फ़ोन में जो भी पासवर्ड आपने स्टोर किए हैं उनको डिलीट कर दीजिए या अपने फ़ोन के अंदर कभी भी कोई पासवर्ड सेव मत कीजिए। तो दोस्तों ये पांच बेस्ट चीज़ें थीं जो आपको साइबर क्राइम से बचा सकती हैं, आपके पर्सनल डाटा को बचा सकती हैं। तो ये जानकारी आपको कैसे लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए और इसे शेयर ज़रूर कीजिए ताकि आप भी इन चीज़ों से बचें और आपके जानने वाले भी, चाहने वाले भी इन बातों को यूज़ करें और वो परेशानियों से बचें। तो दोस्तों ये जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।